हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Astrology Tips Hindi में। 22 से 30 मार्च चैत्र नवरात्र से पांच राशियां होंगी मालामाल, सातवें आसमान पर रहेगा इनका भाग्य। दोस्तों, इस बार चैत्र नवरात्र का पर्व 22 मार्च से शुरू हो रहा है और 30 मार्च को समाप्त होंगे। इस बार की चैत्र नवरात्र पूरे 9 दिनों की होगी, यानी इस बार की नवरात्रि में किसी भी तिथि का क्षय नहीं है। 30 मार्च दिन गुरुवार को रामनवमी मनाई जाएगी। इस बार नवरात्र का आरंभ ऐसे शुभ योग में हो रहा है जिसमें माँ दुर्गा आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगी। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र नवरात्र से ही हिंदू नववर्ष की शुरुआत होती है। इसके अलावा 22 मार्च यानी जब से नवरात्र शुरू हो रहे हैं उसी दिन मीन राशि में पांच ग्रहों का संयोग हो रहा है। मीन राशि में गुरु के साथ ही सूर्य, बुध, चंद्रमा और वरुण ग्रह साथ में होंगे। मीन राशि में इन सभी पांच ग्रहों के साथ होने से मीन राशि में बुधादित्य योग, गजकेसरी योग, हंस योग उपस्थित होगा। ज्योतिष अनुसार ग्रहों का ये संयोग बहुत ही शुभ माना जाता है। चैत्र नवरात्र में ग्रहों के इन विशेष संयोगों से 12 राशि में से 5 राशि के लोगों पर माँ दुर्गा की विशेष कृपा रहेगी, जिससे इनके सभी कार्य सिद्ध होंगे। तो चलिए जानते हैं चैत्र नवरात्र में कौन सी हैं ये भाग्यशाली राशियाँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। माता रानी इस नवरात्र आपकी हर इच्छा पूरी करेंगी। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेष राशि। दोस्तों, चैत्र नवरात्र में भाग्यशाली राशि में से पहली राशि है मेष राशि। इस बार की चैत्र नवरात्र मेष राशि के जातकों के लिए बेहद ही खास रहने वाली है। आपकी आर्थिक समस्याएं दूर होंगी और आर्थिक लाभ के योग बनेंगे। परिवार में लंबे समय से चली आ रही परेशानियां दूर होंगी। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए यह समय किसी वरदान से कम नहीं कहा जा सकता। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों को नवरात्र के दौरान कोई शुभ समाचार मिलने की संभावना है। आपके लिए पिछला कुछ समय भले ही परेशानियों से भरा क्यों न रहा हो, लेकिन चैत्र नवरात्र से समय आपके फेवर में रहने वाला है। आपके लिए कुछ पुरानी योजनाएं सफल होंगी। आपकी किस्मत के सितारे बुलंद होंगे। जॉब में प्रगति और व्यवसाय में लाभ के योग बनेंगे। कन्या राशि। चैत्र नवरात्र में तीसरी भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। यह समय आपके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आएगा। माँ दुर्गा आप पर विशेष रूप से मेहरबान रहेंगी। इस नवरात्र आपकी कोई मनोकामना पूर्ण होने की संभावना है। भाई बहन की तरफ से पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उसमें आपको जल्द ही सफलता मिलेंगी। कार्यरत जातकों को नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है, तो वहीं नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को अच्छी नौकरी मिलेगी। पति पत्नी नवरात्र में साथ मिलकर माँ दुर्गा की पूजा करें और भोग लगाएं, तो शेरों वाली माता की कृपा आप पर जरूर बरसेगी। वृश्चिक राशि। नवरात्र का पर्व वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कई मायनों में खास रहेगा। आप पर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा रहेगी। आर्थिक समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा। साथ ही आपके सामने आय के नए स्रोत आएंगे जिनसे आप अच्छा धन जिनसे आप अच्छा धन अर्जित कर पाने में सफल होंगे। आपके प्रेम संबंध मजबूत बनेंगे। वहीं सिंगल जातकों को एक नए रिश्ते में बंधने का मौका मिल सकता है। इस समय आप अपनी सोच को सकारात्मक रखते हुए आगे बढ़े।
मीन राशि। चैत्र नवरात्र में पांचवी भाग्यशाली राशि है मीन राशि। मीन राशि के जातक जिस कार्य को करने की काफी समय से कोशिश कर रहे थे वह अब पूरा हो सकता है। अपने प्रत्येक कामों में आपको सफलता देखने को मिलेगी। आपके मान सम्मान और धन में वृद्धि के संकेत है। लंबे समय से रुके हुए महत्वपूर्ण कार्य गति पकड़ेंगे। इस समय करियर में नए अवसर मिलेंगे और आपको अपनी कड़ी मेहनत का फल जरूर मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। माता रानी आपकी हर इच्छा पूरी करे। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।